हेलो दोस्तों एक बार फिर्से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल डेसाइनर वागों है तो आज अपने इस टुटोरियल को आगे कंटिन्यू करते हुए इस प्ले लिस्ट में पहले भी बना रखा है इस प्लान को कैसे बनाना है क्या क्मांड्स अपने यूज कर कर सकते हैं वो ।स्क्राइर और इसका जो पात होता है वो पात यह होता है चो आप लोगों इसका design center होता है इस design center में आपके पास अलग-अलग blocks होता है अब सबसे पहले जैसे कि यह अपना residence बना हुआ है तो मैं यहाँ पर जा रहा हूँ और यहाँ पर देखता हूँ home space planner पर जाता हूँ blocks पर double click करता हूँ तो देखिए मिरे पास bed है जो की queen size है यह मेरे पाँ bed आ जाएगा sofa है, sofa आ जाएगा two-seater है, three-seater है center table है, rectangular table है और desk है अपने पास तो इस तरीके से अपने को dining set यह सारी चीज़े अपने को मिल जाती है home space planner की जगे मैं house designer में अगर जाओं blocks को यहाँ से open करूँ double click करके टॉलेट टॉप आ गया और चिंक आ गया बाट अब आ जाता है आपके इस तरीके से बहुत सारी चीज़े हैं जो कि आप यूज कर सकते हैं landscape है, landscape में block लेता हूँ जैसे car, sedan का side view आ गया तो इस तरीके से आपके पास बहुत सारे options होते हैं अब अपने को इसको place करना है तो आप normal move command आप यूज कर सकते हैं अगर इन command में कोई दिक्कत है तो आप starting में जाके इस playlist में start में देख सकते हैं मैंने बिल्कुल basic से start कराया है अब जैसे मैं कोई यहां पर लगाना अगर मैं को इसको rotate करना मैं चाहरा हूँ इसके center part को उठाऊंगा और इसके center part पर मैं यहां पर रख देता हूँ इस तरीके से मैंने यह लगा दिया यहां से मैं इसको copy करना है यह मैंने copy किया मैं इसको rotate भी कर देता हूँ मैंने इसको Rotate किया, इसको Move करता हम और यहां से मैंने इसको Move किया और यहां पर मैं इसको Place करते था हूँ इस तरीके से आपन बैड का Placement करते हैं डाइनिंग यूनिट चीए तो डाइनिंग यूनिट नहीं यहां से यह बहुत इस्टंडर साइच के आपको मिलेंगे अब देखिए यह टेबल जो मेरे पास है इस तरीके से मैं यहां पर प्लेस करता हूं एक मेरे स्टंडर साइच हो गया कि स्टंडर साइच का डाइनिंग टेबल मैंने यहां पर लगाया है यह बहुत ही बेसिक आपके पास जो है अब्जेक्ट मिलते हैं कुछ मोडल्स मेरे पास यहां पर डाउनलोड़ीड है जिनको अगर मैं यहां पर देखू तो कलर में है वो इसकी जगह इस बैड की जगह कर में यह वाला बैड लेता हूं इसको मैं देख कर देता हूं हिसके साथ अध्रीट भी है कि कि अपने को सिंपल से है अपने को अपने को आपने और आपके एक्साइट है यहाँ पे कर जाना है यहाँ पे जाएंगे तो बहुत सारे ृप्लॉक्ण आपके पास मिन जाते हैं जैसे आपको बाथरूम से रिलेटेड एससरीज लेनी है आप यहाँ पर जाएंगे जैसे अब यह सारी चीज़े हैं यह आपका Elevation भी है और यहाँ से Top भी है तो यहाँ पर आपके और आपको जो है Simple सा यहाँ से Download Cat Blocks करने यह मैंने Cat Blocks के लिए Show in Folder यह Folder मैं यहाँ से Cut करता हूँ एक बार मेरा desktop के मैं रखता हूँ desktop के मैंने प्रेस्ट किया और इस फाइल को राइट क्लिक करके अपन करेंगे Accept file here अब मैं इस पर डबल क्लिक करता हूँ यह चुन में मेरा AutoCAD 17 में open हो रहा है मैं इसको इसमें करता हूँ इसको मैं open करता हूँ open with यह अपने AutoCAD में open होगे अब जैसे में को यहां से यह वाली जो है WC लेनी है तो आपको Ctrl C करना है और Ctrl C करने के बाद में आप अपने इस फाइल पर जाएंगे वर यहां पर आप कर देंगे Ctrl V ठीकी यह फाइल मेरी यहां पर आ रही है और यह बहुत बड़ी है तो इस कीस में मैं इसको scale कर दूँँगा scale और मैं इसका scale factor डाल देता हूँ .01 इसको move करके जो है मैं इसकी placement लेता हूँ इसके recording इस तरीके से मैं इसको scale करके place कर सकता हूँ scale देखके जो भी आपके dimension है उसके recording आप इसको check कर सकता है और यहां पर जाके मैं इसको rotate करके इसको जहां भी place करना है आप इसको place करते हैं आपको dimension इसकी पता होनी चाहिए कि लगभग यहां से कितना था तो लगभग 22 इंच यह होना चाहिए अभी यह आ रहा है अपना 24 और यह बहुत ज्यादा आ रहा है तो आपन इसको scale कर लेंगे और scale factor में मैं डाल रहा हूं 0.7 distance और यहां से यहां तक का distance जो है इसका जो विजन चाहरा है तो यह ठीक है अब मैं इसको move कर देता हूं यहां पर लगा देता हूं जहां पर भी आपको इसको place करना है वहां पर आप इसको place कर सकते हैं तो इस तरीके से मैंने दिया तो यह कुछ downloaded units मैंने यहां पर रखी थी जैसे कि यह bad यहां पर आया तो अब मैं इनको हटाता हूं और इसको copy करता हूं इस डाइनिंग टेपल की जबें मैं यह वल डाइनिंग टेपल लगूंगा आप जैसे यह कार का व्यू है तो कार व्यू उसी तरीके से अपने डाउनलोड कर सकते हैं या फिर आप कंट्रोल प्लस थ्री प्रैस करें यहां पर आप जाएंगे तो आप मैं जाता हूं आर्किडक्शन में तो यहां पर आ रहा है वहिकल इंपीरियल व्यू तो इसमें आपके पास क्या होता है यहां पर इसको जैसे आप स्लेक्ट करेंगे ड्रॉप डाउन बटन आएगा इस आप पे जाएंगे तो आपको जो भी लेना तॉपलेना एप फ्रन्ट वेलेना बैक लेना वह सारे प्राइप देंगे ट्रेट अपलेना है कि यह और यह विल्याइग आपको तो मैं सपोर्स कार का टॉप ले लेता हूं और आपको रोटेट कर देता हूं और तौफ कर लेते हैं गबार तो इस तरीके से आपन यह प्लेसमेट कर देंगे इसमें तो इस तरीके से आप पनीचर प्लेसमेंट कर सकते हैं और बाकी अदाव जितनी हैं आपके पास में आप उनको डिलीट कर दें उम्मीद है आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर पसंद आ है तो लॉट जरूर करें नेक्स कैसे बनाना 2D elevation कैसे बनाना वह अपन देखेंगे इसके नेक्स वीडियो में थैंक यू